इस Kitchen Queen चैनल का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मशरूम फ्राई, जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होता है। मशरूम का सीज़न चल रहा है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर चार सौ ग्राम हम मशरूम लिए हैं। इसको हम खड़ा ही बनाएँगे, समूचा इसका कट, इसको बिल्कुल कट नहीं करेंगे। चलिए एक तरफ़ पानी हम लोग गर्म करेंगे। जब पानी गर्म अच्छा से हो जाए तो उसमें सारे मशरूम हम डाल देंगे। इसे अच्छा से धुल जाता है, काफ़ी गंदगी निकलता है मशरूम में, क्योंकि बरसात का सीज़न है तो काफ़ी गंदगी रहता है, बैक्टीरिया रहता है। इसमें गर्म पानी में हम उबालते हैं, इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे ताकि सारे बैक्टीरिया मर जाए, अच्छा से उबाला जाए तो खाने में कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो। इसे कोई भी खा सकते हैं, हार्ट पेशेंट, शुगर पेशेंट या फिर थायराइड पेशेंट। ये हेल्दी है, टेस्टी भी है, बच्चों को भी खाना चाहिए और काफ़ी इसमें ताकत भी होता है, इसलिए ज़रूर खाएँ। इसे बिना मिर्च मसाला के हम बना रहे हैं। दो मिनट सिर्फ इसे उबालेंगे और अच्छा पानी से धो देंगे। आप चाहे तो घी तेल किसी चीज़ में बना सकते हैं। हम घी और हम थोड़ा सा तेल और बटर में बना रहे हैं क्योंकि हम लोग का घर का बटर है। दो मिनट हो गए हैं, धीमा धीमा आँच में इसको उबाल दिए हैं। तेज़ आँच करके उबालिएगा, उसके बाद धीमा आँच एकदम कर दीजिएगा, दो मिनट हो जाएगा। इसको अच्छा से ठंडा पानी में हम लोग धो लेंगे चार पाँच पानी से। कढ़ाई गर्म करते हैं, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे, तेल ज़्यादा नहीं डालेंगे हम। और तेल अच्छा से गर्म कर देंगे, जब धुआँ निकल जाए तो इसमें एक चम्मच घर का बटर डालेंगे। आप चाहे तो सिर्फ घी और बटर में ही बना सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत ही अच्छा इसका स्वाद लगता है खाने में। बच्चे को लंच ऑफिस किसी को भी दे सकते हैं। आप हेल्दी खाना अगर चाहते हैं तो इस तरह से ज़रूर बनाएं। और तेज़ आंच पे है इसे हम भूनेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारा पानी छोड़ देता है। एकदम आँच को एकदम तेज़ कीजिए और बहुत ही जल्दी बन जाता है, मात्र पाँच मिनट इसमें समय लगता है। सबसे जल्दी बनने वाला रेसिपी है ये। पाँच मिनट में मशरूम बनता है, भिंडी का भुंजिया बनता है, बैगन का सब्जी, बहुत ही काफ़ी समय में ये लोग बहुत जल्दी जल्दी बन जाता है, बिल्कुल टाइम नहीं लगता। और ये हेल्दी भी होता है बहुत ज़्यादा। मशरूम फ्राई अब इसमें हम हल्का गोल्डन कलर आ गया तो नमक डाल देंगे, जिसे एकदम अच्छा से पेस्ट जाएगा और स्वाद लगेगा खाने में। पहले नमक नहीं डालिएगा, बहुत सारा पानी छोड़ देगा। कलर चेंज हो गया है, धीमा आँच एकदम कर दिए हैं अब क्योंकि पानी सूख गया है। अब धीमा आँच में ही हमें इसे भूनना मात्र तीन मिनट। देखिए थोड़ा सा ही मैं, मैं तेल छोड़ दिया है। इसमें गोलकी हम डालेंगे डेढ़ चम्मच भर के, क्योंकि स्पाइसी गोलकी से ही हो जाएगा। इसे काली मिर्च भी कहा जाता है। दरदरा हम कूट लिए हैं, आप चाहे तो इसका महीन पाउडर भी बना सकते हैं, लेकिन हम दरदरा कूटे यहाँ पे। डेढ़ चम्मच देंगे, दो चार सौ ग्राम के लिए डेढ़ चम्मच बहुत ही अच्छा है। स्पाइसी हो जाता है तो मज़ेदार लगता है खाने में। यहाँ पर थोड़ा सा हम धनिया पत्ती या लहसुन का पत्ता यूज कर रहे हैं, टेस्ट चार गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। लास्ट में इसे दे दीजिएगा। इसी तरह से आप इंजॉय कीजिएगा। मशरूम फ्राई करने का रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें, कमेंट बताएं। इस तरह से एकदम सिंपल बनाइएगा तो बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में, टेस्टी भी लगता है। और भूनते भूनते खा जाइएगा, बहुत ही अच्छा लगता है। कोई मिर्च मसाला नहीं है, सौ गुना टेस्टी भी हो गया, हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। चलिए हम लोग का फ्राई हो गया, निकालते हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, लग रहा है देखते ही देखते खा जाए। इसी तरह से बनाएं, पूरे परिवार के साथ इंजॉय करें।